हेलो फ्रेंड, फिलफोर्ट ई क्लासेस में आपका स्वागत है। इस वीडियो में बिहार के मैप को याद करेंगे। बिहार को मैप को याद करने के लिए यह वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो बिहार के स्टूडेंट हैं उनके लिए यह मैप याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल बटन को दबा दे, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। चलिए बिहार की मैप याद करते हैं एक Mnemonic Technique के तहत, जिसे याद करना बहुत आसान हो जाएगा और आप एग्जाम में इस मैप से रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते होंगे वो सारे याद कर आप कंसेप्चुअली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकेंगे। तो चलिए बिहार की मैप याद करते हैं। बिहार का मैप याद करने से पहले बिहार की स्थिति भारत के नक्शा में कहाँ है इसे जानना मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो बिहार की स्थिति भारत के नक्शा में देखा जाए इस जगह पर है, यानी ये हो गया पूरब और ये हो गया उत्तर, यानी ये जगह है उत्तर पूर्व, यानी बिहार किस स्थिति में है तो उत्तर पूर्व स्थिति में बिहार है। बिहार भारत के नक्शा में उत्तर पूर्व स्थान पे बिहार है। बिहार के पूरब में बात किया जाए तो ये है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल। पश्चिम में बात किया जाए तो उत्तर प्रदेश, यूपी। उत्तर में बात किया जाए तो नेपाल और दक्षिण में बात किया जाए तो ये है झारखंड। यानी बिहार का एक जो नेपाल बॉर्डर है यह इंटरनेशनल बॉर्डर है, यानी बिहार एक इंटरनेशनल बॉर्डर के साथ जुड़ा हुआ है, जिसके पूरब में पश्चिम बंगाल, पश्चिम में उत्तर प्रदेश और दक्षिण में झारखंड है। चलिए बिहार की मैप याद करते हैं। चलिए बिहार की मैप याद करने से पहले कुछ उनके डिवीज़न के बारे में जान लेते हैं। बिहार में टोटल नौ प्रमंडल है। प्रमंडलों की संख्या कितनी है तो ये है नौ। कौन कौन सा प्रमंडल है? एक है तिरहुत, एक सारण, पटना, मगध, मुंगेर, भागलपुर, पूर्णिया, कोसी, दरभंगा। टोटल नौ प्रमंडल है। प्रमंडलों की संख्या नौ। और टोटल कुल जिलों की संख्या बात किया जाए तो कितने जिला है तो ये है थर्टी एट जिला। टोटल जिलों की संख्या कितना है थर्टी एट। यानी नौ प्रमंडल में अड़तीस जिलों को बांटा गया है बिहार में, यानी अड़तीस जिलों को कुल नौ प्रमंडल में बांटा गया है, जिसमें से एक तिरहुत है, एक सारण है, एक पटना है, एक मगध है, एक मुंगेर है, एक भागलपुर, पूर्णिया, कोसी और दरभंगा। कुल नौ प्रमंडल में अड़तीस जिलों को बांटा गया है। अड़तीस जिलों को नौ प्रमंडल में बांटा गया है बिहार में। चलिए बिहार की मैप से इन जिलों को पहले एक बार पढ़ते हैं। टोटल अड़तीस जिलों को कैसे पढ़ते हैं? एक है पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर और वैशाली। ये कौन सा प्रमंडल में पड़ता है? यह तिरहुत प्रमंडल में पड़ता है, तिरहुत में। फिर मधुबनी, दरभंगा, सीतामढ़ी। फिर नेक्स्ट बात किया जाए तो सुपौल है, सुपौल, सारण, मधेपुरा, अररिया, किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, कटिहार, कैमूर, रोहतास, बक्सर, भोजपुर, पटना, नालंदा, औरंगाबाद, अरवल, जहानाबाद, गया, नवादा, बेगूसराय, खगड़िया, लखीसराय, मुंगेर, जमुई, भागलपुर और बांका के साथ टोटल अड़तीस जिले हो जाते हैं। चलिए अड़तीसों जिलों को एक क्रमवार तरीका से किस तरह से याद करना है वो देखते हैं। चलिए जिले की शुरुआत, चलिए तिरहुत प्रमंडल को याद करते हैं। तिरहुत प्रमंडल में टोटल नौ जिले हैं। टोटल जिलों की संख्या कितनी? छः, छः जिले हैं, जिसमें से एक पूर्वी चंपारण और एक पश्चिमी चंपारण। इसको अगर हम चंपा के नाम, दो लेडीज, लेडीज का नाम है एक चंपा, यहाँ पे एक सीता और एक है वैशाली, यानी तीन लेडीज का नाम याद आता है। और दो लड़के का नाम, एक शिव और एक मुजफ्फर, एक शिव और एक मुजफ्फर, दो लड़के का नाम यानी याद कर सकते हैं। चंपा से दो चंपा है, एक पूर्वी चंपारण और एक पश्चिमी चंपारण। सीता से याद हो गया सीतामढ़ी, वैशाली से वैशाली और एक होता है शिव, शिव से हो गया शिवहर और मुजफ्फर से हो गया मुजफ्फरपुर। यानी टोटल छः जिले याद हो गए इस प्रकार। पहला चंपारण, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर और वैशाली। अब नेक्स्ट याद करते हैं दरभंगा प्रमंडल में। दरभंगा प्रमंडल में जिलों की संख्या कितनी है? तीन, तीन जिलों। अब दरभंगा प्रमंडल कैसे याद करेंगे? यह है मधुबनी, दरभंगा और समस्तीपुर। मधुबनी, दरभंगा और समस्तीपुर। इसको याद करने के लिए जैसे ही यह हुआ क्या कि वैशाली एसडीएम बन गई, वैशाली ने एसडीएम बन जाती है, वैशाली एसडीएम बनती है। तो एसडीएम बनना यानी वैशाली क्या हुई, एसडीएम बने, एसडीएम, वैशाली ने एसडीएम बन गई। एसडीएम यानी सीतामढ़ी, समस्तीपुर, दरभंगा और मधुबनी। वैशाली एसडीएम बन जाती है यानी समस्तीपुर, दरभंगा और मधुबनी। एसडीएम से हम याद कर सकते हैं समस्तीपुर, दरभंगा और मधुबनी। जैसे ही वह वैशाली एसडीएम बनती है वो क्या करती है, एसएमएस कर देती है, एसएमएस, एसएमएस करती है। एसएमएस करने का मतलब वो क्या करती है, सुपौल, मधेपुरा और सहरसा, सुपौल, मधेपुरा और सहरसा में वो इस बात की सूचना दे देती है। एसएमएस करना, सुपौल, मधेपुरा और सहरसा। वैशाली एसडीएम जैसे ही बनती है वैशाली ने एसडीएम बनी, एसडीएम बनने के बाद उसने एसएमएस किया। एसएमएस यानी सुपौल, मधेपुरा और सहरसा। ये आपको कोसी प्रमंडल में कितने जिले हो गए? तीन याद हो गया, सुपौल, मधेपुरा और सहरसा। देख जैसे यह एसडीएम बन के एसएमएस करती है, एसएमएस करने के लिए वह भाग कर कहाँ जाती है? बैंक जाती है, भाग कर बैंक जाती है। एसएमएस करने के लिए उसके पास बैंक में एक पैसा नहीं होने के कारण वह भाग कर बैंक जाती है। बैंक, भाग कर बैंक गई, यानी भागलपुर, भागने से भागलपुर और बैंक से बांका, भाग कर बैंक गई, भागलपुर और बांका। नेक्स्ट दो प्रश्न याद हो गया। ये कौन सा प्रमंडल में आ गया? भागलपुर प्रमंडल में दो याद हो गया, भागलपुर, भागलपुर से दो याद हो गया, कौन कौन सा? भागलपुर और बांका, भागलपुर और बांका, ठीक, दो। अब आते हैं लास्ट इस एरिया का देखते हैं, पूर्वी पूरब की ओर से देखते हैं कौन सा, पूर्णिया प्रमंडल देखते हैं। पूर्णिया, पूर्णिया में कौन कौन सा है? एक है किशनगंज, एक है अररिया, एक पूर्णिया और एक कटिहार। किशनगंज, अररिया, पूर्णिया और कटिहार, ये तीन कैसे याद करेंगे? तो जैसे इधर किशनगंज यानी कृष्ण जी, कृष्ण जी पूछते अरे पीके तुम यहाँ क्या कर रहे हो? कृष्ण जी पूछते अरे पीके तुम यहाँ क्या कर रहे हो? कृष्ण जी यानी किशनगंज, और अरे अररिया, पी के, पी से पूर्णिया और के से कटिहार। अरे पीके तुम यहाँ क्या कर रहे हो? कृष्ण जी पूछते किशनगंज, अररिया, पूर्णिया और कटिहार। इस तरह से हमको ये डिस्ट्रिक्ट भी याद हो गया, टोटल चार। चलिए अब आते हैं इस तरफ, उधर कृष्ण जी थे तो इधर गोपालगंज है, गोपालगंज यानी गोपाल, कृष्ण जी का ही एक और नाम क्या है? गोपाल। गोपाल कृष्ण जी का ही एक नाम है। तो यह गोपाल में क्या है, कहते हैं कि कृष्ण जी शिवहर, शिव की पूजा करने वाले शिवहर, शिव, शिवहर जो था, शिव की जो पूजा कर रहा था लड़का, वो कहता है कि हम गोपाल, उधर तो कृष्ण जी का पूजा करके आए, अब हम यहाँ गोपालगंज गोपाल जी का पूजा करेंगे। और कहता है गोपालगंज की पूजा करने के साथ वो यह बात कहता है कि शिव का सार एक ही है, यानी कृष्ण जी हो या गोपाल जी हो, सभी का सार एक ही है। गोपालगंज में गोपालगंज सार सिवान और सार मतलब सारण, शिव का सार, शिव फॉर सिवान और सारण, यानी सिवान सारण, गोपालगंज सिवान और सारण, ये डिस्ट्रिक्ट याद हो गया। अब नीचे आते हैं पटना प्रमंडल में, पटना। अब इसको याद करते हैं, किस तरह से याद करेंगे ये देखते हैं।
यहाँ पे है रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, पटना, नालंदा। रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, नालंदा और कौन कौन सा? रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, पटना और नालंदा। तो इसको कैसे याद करेंगे? कोई मिल गया वाला रोहित है और ये कैमूर। रोहित और कैमूर के बीच विवाद हो गया। क्या चीज़ को लेकर? भोजन को लेकर। रोहित और कैमूर के बीच भोजन को लेकर विवाद हो गया। रोहित और कैमूर के बीच भोजन को लेकर विवाद हो गया, जिसकी चर्चा विवाद हुआ और विवाद होने के बाद दोनों के बीच बॉक्सिंग हो गया, लड़ाई होने लगा, जिसकी चर्चा हमको कहाँ तक हो गया? पटना तक। पटना से लोग इस बात को देखने आने लगे। क्या यह रोहित और कैमूर के बीच जो झगड़ा हुआ उसको देखने आने लगे, और जिसकी इतना ज़्यादा चर्चा हुआ कि यह बात नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ाए जाने लगा। कहा? नालंदा विश्वविद्यालय में इस बात को पढ़ाए जाने लगा। यानी हम याद कर सकते हैं रोहतास, कैमूर, रोहित, रोहित फॉर रोहतास, कैमूर, बक्सर बॉक्सिंग हुआ, बक्सर, भोजपुर, भोजपुर यानी भोजन के लिए भोजपुर, पटना में और नालंदा में, पटना से नालंदा तक पढ़ाई जाने लगा। क्लियर हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट, ये है अरवल, जहानाबाद, औरंगाबाद, गया और नवादा। अरवल, जहानाबाद, अरवल, अरवल, जहानाबाद, औरंगाबाद, गया और नवादा। इसको कैसे याद करेंगे? तो इसको आप रट लीजिए, इसको समझ लीजिए। अरवल, जहानाबाद, औरंगाबाद, गया और नवादा। नवादा उसने ही गया में जाकर औरंगाबाद की एक लड़की ने गया में गई और उसने एक लड़का से जो वादा की थी वो उस वादा को तोड़ दी। नवादा औरंगाबाद की एक लड़की थी, औरंगाबाद की एक लड़की गया में उससे शादी करने की वादा की थी, लेकिन वह वादा को नवादा में क्या की? तोड़ दी। नवादा, औरंगाबाद, गया और नवादा। ठीक। और यहाँ अरवल और जहानाबाद तो आप याद कर ही सकते हैं। अरवल और जहानाबाद, भोजपुर, भोजपुर यानी भोजन बन रहा था क्या चीज़ के लिए? यानी परवल, अरवल से परवल, परवल के लिए भोजपुरी यानी भोजन, परवल का भोजन बन रहा था यानी अरवल, परवल का भोजन यानी अरवल, भोजपुर से अरवल का कनेक्शन बन गया। अब पटना से जहानाबाद, वाद, वाद हो गया, वादा किया था किसने? औरंगाबाद की एक लड़की ने यह वादा किया कि वह गया में जाकर उस लड़के से शादी करेगी। औरंगाबाद की एक लड़की ने वादा किया गया में जाकर उससे शादी करेगी, लेकिन उस लड़के ने नवादा कर दिया, नवादा उसके वादा को तोड़ दिया। चलिए ठीक से यहाँ तक याद हो गया। नेक्स्ट अब एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है, इसको याद कर लेते हैं। बेगूसराय, खगड़िया, मुंगेर, लखीसराय, शेखपुरा और जमुई। बेगूसराय, तो इसको कैसे याद है, एसएमएस की, एसएमएस याद याद आ रहा है ऊपर वाला, एसएमएस करने के लिए Saharsa, S M S S D M जैसी ही बनती है। एसडीएम बनने के बाद यहाँ S D M Vaishali S D M बनती है। एसडीएम बनने के बाद वो क्या कहती है, उसकी शादी होता है तो वो कहती है कि समस्त बेगम लक्की है, समस्त बेगम लक्की है, शेखपुर, शेखपुरा, समस्त बेगम लक्की है, समस्त बेगम यानी बेगमपुर बेगूसराय लक्की है, लखीसराय शेखों के, समस्त बेगम लक्की है किसके, शेखों के। एसडीएम जैसी बनती है वैशाली, वो बोलती है कि समस्त बेगम लक्की होती है किसके, शेख की बेगम लक्की होती है, यानी बेगूसराय बेगम लक्की लखीसराय और किसकी, शेखों की, शेखपुरा। अब जैसे ही यहाँ एसएमएस करती है, कहाँ, भागलपुर बांका में जाकर, भागलपुर भागकर बैंक से जाकर एसएमएस के लिए पैसा लेती है, यानी भागने के क्रम में उसका क्या होता है, भागलपुर तो भागी लेकिन गिर गई, रास्ते में एक बार गिर जाती है, यानी खगड़िया, गिरिया, गिरिया, भागलपुर से भागने के क्रम में वो क्या हो, खगड़िया हो गई, गिर गई। मुंगेर, गेर में जाके मूंग का गेर हो गया, मुंगेर हो गया। और कहा जाता है कि जैसे ही गिरी उसको खून बहने लगा और खून बहने के कारण वो क्या हो गया, जम गया, यानी ये जम गया, यानी जम्मू कश्मीर, जमुई हो गया, जमुई, जमुई हो गया, तीनों याद हो गया। यानी इस तरह से हम बिहार के मैप को अच्छी तरह से रिवाइज कर सकते हैं। एक बार और आप रिवाइज कीजिएगा, आपको यह मैप आसानी से और अच्छे तरह से याद हो जाएंगे। चलिए, thank you for watching this video.